नमस्कार साथियों, दर्पण सिविल सर्विसेज में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हमने इंडियन इकोनॉमी की इस लेक्चर सीरीज में अभी तक जो पढ़ा है वो आपका पूरा कर व्यवस्था था। उस कर व्यवस्था के तहत प्रत्यक्ष कर क्या होता है, अप्रत्यक्ष कर क्या होता है, एक अच्छी कर प्रणाली की क्या विशेषताएं या गुण होते हैं, इसके अलावा एक अच्छी कर प्रणाली में कई बार कुछ दोष भी विद्यमान होते हैं, उन दोषों के बारे में हमने देखा। साथ ही प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर में क्या अंतर होता है इस चीज़ को समझा। कर सुधार संबंधी समितियां क्या होती हैं, कर सुधार संबंधी समितियों में चेलैया समिति के क्या सुझाव थे, विजय केलकर समिति जिनके सुझावों के आधार पर जीएसटी व्यवस्था को लागू किया गया था उसको समझा। आपकी जो कर व्यवस्था होती है उस कर व्यवस्था से संबंधित विभिन्न शब्दावलियां जो होती हैं उनका अर्थ क्या होता है, इस चीज़ को समझा था हमने। इसके अलावा आपका इसमें जो अब बच रहा है वो है जीएसटी, ठीक है। तो आज के टॉपिक में हम जो पढ़ने वाले हैं आपका वो है वस्तु और सेवा कर, जो कि एक प्रकार का क्या है आपका इनडायरेक्ट कर है या अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है, अप्रत्यक्ष कर है। तो चालू करते हैं इसको, अप्रत्यक्ष कर को या जीएसटी को, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है, जैसे पहले पहली बात तो आपके अच्छे से पता है कि जो अप्रत्यक्ष कर है या जी, जिसको जीएसटी बोल रहे हैं हम, ये दो वर्ष 2017 से क्या हुआ था हमारे देश में लागू हुआ था, ठीक है। एक जुलाई 2017 से, एक जुलाई 2017 से केंद्र सरकार द्वारा क्या किया इसको लागू किया गया था। बाद में अलग अलग टाइम पीरियड में इसको राज्य सरकारें फिफ्टी परसेंट प्लस वन सरकारें तो पहले ही अपना चुकी थी एक जुलाई 2017 के पहले ही। बाकी जो कुछ सरकारें बची हुई थी उनने भी आने वाले मंथ्स में क्या किया, उसको अपने राज्यों संबंधित राज्यों में क्या किया था, इसको लागू कर दिया था, ठीक है। तो अब समझते हैं जीएसटी में, तो जीएसटी क्या है, एकीकृत अप्रत्यक्ष कर प्रणाली है। अब यहाँ पे हर शब्द का मतलब है, जैसे क्या है, एकीकृत, इंटीग्रेटेड है, ठीक है। अब यहाँ पे एकीकृत कर प्रणाली, अप्रत्यक्ष कर प्रणाली का मतलब क्या है, अप्रत्यक्ष कर है तो हमको पहले से पता है क्योंकि वस्तु सेवाओं पे लग रहा है, ठीक है, उपभोग के स्तर पे लग रहा है हमारे ये। पर एकीकृत कैसे है, तो देखो यहाँ पे केंद्र सरकार, और पहले क्या होता था इस व्यवस्था के पहले केंद्र सरकार अपने अलग अप्रत्यक्ष कर लगाती थी, राज्य सरकार अपने अलग इनडायरेक्ट टैक्स लगाते थे, ठीक है। तो पहला तो ये विभाजन हो गया। दूसरा विभाजन क्या हो गया कि अप्रत्यक्ष करों के लगभग 20 से 25 प्रकार लगते थे, ठीक है। मतलब आपका बिक्री कर अलग से वसूला जा रहा है, वैट अलग से वसूला जा रहा है, इंपोर्ट ड्यूटी अलग से लग रही है, एक्सपोर्ट ड्यूटी अलग से लग रही है, ठीक है, प्रोडक्शन को टैक्स अलग से लग रहा है। तो ऐसे लगभग 20 से 25 प्रकार के टैक्स लग रहे थे। उन सभी करों को क्या कर दिया गया, समाहित कर दिया गया। केंद्र और राज्य के जो मध्य जो भिन्नता थी उसको भी एक कर दिया गया, समाहित कर दिया गया। इस कारण ये व्यवस्था क्या हो गई, एकीकृत हो गई, ठीक है। इसमें केंद्र और राज्यों द्वारा वस्तुओं सेवाओं पर विभिन्न चरणों में लगाए जाने वाले करों को समाप्त करके एकीकृत व्यवस्था लागू की गई। जो हमने डिस्कस किया वही यहाँ पर क्या है, लिखा हुआ है। अब आता है कि जीएसटी की परिभाषा क्या होती है। तो देखो जीएसटी की परिभाषा हम हमारे आधार पर बता सकते हैं, जो हमने यहाँ बताया कि जीएसटी क्या एक अप्रत्यक्ष कर प्रणाली है, एकीकृत अप्रत्यक्ष कर प्रणाली है, जिसमें वस्तुओं सेवाओं पर लगने वाले कर को क्या किया जाता है, वसूला जाता है। पर अगर हम संवैधानिक परिभाषा देखें, क्योंकि देखो इसके लिए बाकायदा सरकार ने क्या किया, एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम लेके आई। एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत सरकार ने इस पूरी व्यवस्था को क्या किया, लागू किया। उसके तहत संविधान में कुछ नए आर्टिकल जोड़े गए, कुछ पुराने आर्टिकल्स की भाषा में क्या किया गया, परिवर्तन किया गया। तो सबसे पहले देखते हैं जीएसटी की परिभाषा संविधान के अनुसार। तो अगर अनुच्छेद तीन सौ छियासठ, ठीक है, थ्री डबल सिक्स के आधार पर देखें तो वहाँ पे साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ किसी भी वस्तु या सेवा पर लगने वाला कर क्या कहलाता है आपका, जीएसटी कहलाता है, ठीक है। अब देखते हैं कि जीएसटी की सीमा से बाहर रखे गए कर क्या हैं। अब देखो इस चीज़ को आपको पहले से पता है कि जितनी भी वस्तुएं हैं और जितनी भी सेवाएं हैं सभी को जीएसटी के तहत शामिल किया गया है, पर अभी भी लगभग पाँच से छः वस्तुएं और सेवाएं वस्तुएं ऐसी हैं, सेवाएं तो खैर सभी समाहित हैं, वस्तुएं पाँच से छः ऐसी हैं जो अभी भी जीएसटी व्यवस्था के बाहर हैं। क्यों? क्योंकि सरकार को कहीं ना कहीं लग रहा है कि जीएसटी में शामिल करने के पश्चात सरकार को वहाँ पर नुकसान होने वाला है, ठीक है। तो इसको समझते हैं क्या दिक्कत जा रही है इसमें, क्या क्या चीज़ें जीएसटी की व्यवस्था के बाहर हैं। तो देखो इसमें क्या क्या है कि मानव भोग के लिए जैसे क्या है कुछ चीज़ें जैसे शराब हो गया, ठीक है, एक क्या है मदिरा, दूसरा रियल एस्टेट, ठीक है। ऐसी चीज़ों को अगर समाहित करके देखा जाए तो पांच चीज़ें आ जाती हैं, पांच प्रकार के पेट्रोलियम उत्पाद। उसमें क्या है आपका अपरिष्कृत पेट्रोलियम, अपरिष्कृत पेट्रोलियम क्या होता है आपका क्रूड ऑयल, ठीक है, क्रूड ऑयल आता है। फिर उसका क्या करते हैं हम प्रभाजी आसवन करते हैं, प्रभाजी आसवन के पश्चात उसमें से हम आपको केरोसिन भी निकालते हैं, वैसलीन भी निकालते हैं, पेट्रोल भी निकालते हैं, डीजल भी निकालते हैं और कोक भी निकालते हैं, तो अलग अलग चीज़ें निकलती हैं, ठीक है। तो क्रूड ऑयल हो गया आपका, डीजल हो गया और स्पीड स्पीड डीजल हो गया। इसके अलावा क्या हो गया आपका स्प्रिट हो गया, स्प्रिट मतलब अल्कोहल, ठीक है, स्प्रिट क्या हो गया अल्कोहल, नेचुरल गैस हो गई, और इसके अलावा क्या है आपका विमानन ईंधन, ठीक है। तो ये लगभग पाँच से छः चीज़ें ऐसी हैं जो अभी भी जीएसटी व्यवस्था के बाहर हैं। तो इसी कारण आप सदैव डिबेट में सुनते रहते हैं कि सरकार द्वारा, सरकार पर यह दबाव बनाया जाता है अपोजिशन द्वारा कि वो पेट्रोल और डीजल को जीएसटी व्यवस्था में शामिल करे। अब सरकार उसको जीएसटी व्यवस्था में शामिल क्यों नहीं कर रही है, जीएसटी व्यवस्था से बाहर करके क्यों रखी है, ये हम आगे समझेंगे, ठीक है। अभी के लिए हम चलते हैं अगले उसमें पॉइंट में। अगला पॉइंट हमारा कि जीएसटी में स्लैब कितनी है। तो देखो जीएसटी में स्लैब तो सामान्य तौर पे देखा जाए तो चार ही स्लैब हैं कि भाई पाँच, बारह, अठारह और अट्ठाईस परसेंट टैक्स आपको देना पड़ेगा। पर यहाँ पे एक स्लैब, एक वो मान के इमेजिनरी स्लैब है, वो क्या है आपका जीरो परसेंट। अब देखो अगर किसी वस्तु पे आप कोई टैक्स नहीं लगा रहे हैं तो सीधी सी बात है कि वो क्या हो गई, उस, उसके बाहर हो गई। पर उसको क्या मान के चला जाता है कि ये जीरो परसेंट की स्लैब है। सरकार के प्रचार करने का एक वो होता है तरीका होता है कि भाई सरकार ने कुछ वस्तुओं को क्या करके रखा हुआ है, जीएसटी छूट दे के रखी हुई है, छूट दे के रखी भाई इन पे जीएसटी नहीं वसूला जाएगा, कभी भी नहीं वसूला जाएगा, क्योंकि ये आवश्यक बुनियादी चीज़ें हैं, लोगों के जीवन यापन के लिए आवश्यक बुनियादी चीज़ें हैं, ठीक है, तो उन पर हम टैक्स नहीं लगाएंगे। पर सरकार को इसमें क्या है करना होता है, सदैव पॉलिटिकल गेन्स के लिए प्रचार करने के लिए उस प्रकार से उसको सेट करना पड़ता है। तो सरकारें फिर क्या करती हैं, उसको उस प्रकार से प्रचारित करती हैं कि हम कुछ चीज़ों पर क्या करते हैं, जीरो परसेंट जी एस टी लेते हैं, ठीक है। तो ये आपका जीरो परसेंट जी एस टी का कॉन्सेप्ट हो गया। जैसे क्या होता है आपका, मान लीजिए बुनियादी आवश्यकता उपभोग में चीज़ें आ जाती है कि आपका क्या आता है आटा, ठीक है। अब आटा में अगर आप पैक्ड आटा लेते हैं तो उसमें पाँच परसेंट का जीएसटी लगेगा। पैक्ड आटा मतलब क्या है, जो ब्रांडेड कंपनियों के आते हैं, ठीक है।
सिल्वर कॉइन वगैरह इन सब का, पतंजलि का, है ना। पर अगर आप वहीं पे खुला वाला लेंगे तो उसमें क्या हो जाता है, वो जीएसटी व्यवस्था के बाहर से रखा गया है, मतलब जीरो परसेंट उसमें क्या है, टैक्स स्लैब है। तो ये चार स्लैब भी हो जाती हैं और कभी-कभी पांच स्लैब भी होती हैं, आपको इसमें कन्फ्यूजन में नहीं पड़ना है। अब आता है यहाँ पर कि जीएसटी की विशेषताएं क्या होती हैं। जीएसटी की विशेषताओं में पहला जो विशेषता आती है वो क्या है कि आपूर्ति पक्ष पर लागू होता है। अब इस चीज़ को हम पहले भी समझ चुके हैं, कब, जब हमने अप्रत्यक्ष कर पढ़ा था। तो अप्रत्यक्ष कर में जब हम पढ़ रहे थे तो हमने एक शब्द पढ़ा था वहाँ पे, करापात और कराघात। करापात क्या था, जो हमको टैक्स देता हुआ व्यक्ति दिखाई देता है उसको हम क्या बोलते हैं कि भाई वो करापात है। पर असल में जो टैक्स दे रहा होता है, असल में जिस बिंदु पर टैक्स का भार पड़ रहा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कराघात बोलते हैं। ठीक है, तो वही चीज हो गई यहाँ पर कि आपूर्ति पक्ष पर लागू होना मतलब जो व्यक्ति वस्तु और सेवा का उपभोग करेगा, जो व्यक्ति वस्तु और सेवा का प्रयोग करेगा उसको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, जीएसटी देना पड़ेगा। तो वस्तु के निर्माण व वस्तुओं की बिक्री या सेवाओं के प्रावधान पर पुरानी अवधारणा के विपरीत वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति पर, मतलब अंतिम व्यक्ति जो है उससे क्या किया जाएगा, टैक्स वसूला जाएगा। अगर आप कोई वस्तु खरीदते हैं तो उसमें जीएसटी आपको देना पड़ता है, उपभोक्ता को देना पड़ता है। अगर आप कोई सेवा लेते हैं, रेस्टोरेंट में अगर आप जाके भोजन करते हैं तो उस पर जीएसटी ग्राहक को देना पड़ता है, उपभोक्ता को देना पड़ता है। अगला है गंतव्य आधारित कराधान है। अब ये गंतव्य आधारित कराधान क्या होता है कि जीएसटी मूल आधारित कराधान के सिद्धांत के विपरीत गंतव्य आधारित है। इस चीज़ को हमने जो आपका आपूर्ति पक्ष वाला कॉन्सेप्ट है कि अंतिम व्यक्ति पर लगेगा, वही वाला गंतव्य वाला भी है कि ये अल्टीमेटली क्या होता है, मूल स्थान मतलब जहां से वस्तु का या सेवा का प्रोडक्शन हो रहा है, उसके बजाय जो आपका अंतिम बिंदु है, अल्टीमेट पॉइंट है, जहां पे उस वस्तु या सेवा का उपभोग किया जाएगा, उससे क्या किया जाएगा, जीएसटी वसूला जाएगा। ठीक है, इसके बाद है दोहरा जीएसटी। अब ये दोहरा जीएसटी क्या होता है, तो देखो यहाँ पे केंद्र सरकार अपना अलग जीएसटी वसूल रही होती है और राज्य सरकार अपना अलग जीएसटी वसूल रही होती है। जहाँ पे राज्य सरकार का रोल नहीं होता वहाँ पे कौन सी आ जाती है, यूटी आ जाती है, केंद्र शासित प्रदेश सरकारें आ जाती हैं। तो अगर केंद्र राज्य सरकार नहीं है तो केंद्र शासित प्रदेश होगी। बस अंतर इतना होता है कि केंद्र सरकार अपना जीएसटी लगा करके स्वयं वसूलती है, राज्य सरकार अपना जीएसटी लगा करके स्वयं वसूलेंगी। पर आपका केंद्र शासित प्रदेश के केस में केंद्र शासित प्रदेश के लिए भी और स्वयं केंद्र सरकार के लिए भी, दोनों के लिए जीएसटी लगाएगा कौन, केंद्र सरकार, और वसूलेगा कौन, केंद्र सरकार। और फिर फाइनली केंद्र सरकार किसको दे देगी, यूटी वाला यूटी को हिस्सा दे देगी। ठीक है, तो यहाँ पे दोहरे जीएसटी क्या है, तो केंद्र और राज्यों का एक साथ एक समान आधार लगाए जाने वाला कर है। केंद्र द्वारा लगाए जाने वाले जीएसटी को सीजीएसटी कहते हैं, सेंट्रल जीएसटी, और राज्यों द्वारा लगाए जाने वाले कर को क्या कहते हैं, स्टेट जीएसटी कहते हैं। तो ये क्या हो गया आपका, दोहरा जीएसटी हो गया, दोहरा जीएसटी हो गया, दोहरा जीएसटी। ठीक है, फिर आता है पारस्परिक रूप से तय की जाने वाली जीएसटी दरें। तो अब देखो यहाँ पे हमने देखा हुआ है कि जीएसटी की दरों में जीएसटी की दरों में पांच दरें बनाई गई हैं, ठीक है। अब ये पांच दरों के साथ साथ एक तो बहुत ज़्यादा डायनेमिक्स आ गई, इसके अलावा क्या है आपका यहाँ पे सेंट्रल जीएसटी और आपका जो स्टेट जीएसटी, इसको तो हमने देखा, जहाँ स्टेट नहीं है वहाँ पे यूटी जीएसटी आ जाएगा। पर इसके अलावा आपका क्या चल रहा है, एक एकीकृत जीएसटी व्यवस्था भी चल रही है, इंटीग्रेटेड जीएसटी चल रहा है। मतलब इस इंटीग्रेटेड जीएसटी में क्या होता है एग्जैक्टली, जब हम जीएसटी के प्रकार देखेंगे तब बाद में देखेंगे, अभी के लिए समझ लेते हैं इसको कि इंटीग्रेटेड जीएसटी में एग्जैक्टली क्या होता है कि केंद्र सरकार द्वारा जीएसटी लगाया जाता है, केंद्र सरकार द्वारा उसको वसूला जाता है, और फिर क्या करता है केंद्र सरकार द्वारा उसको राज्यों के मध्य आपस में क्या कर दिया जाता है, उनकी आवश्यकता अनुसार या वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार वितरित कर दिया जाता है, ठीक है। तो सेंट्रल जीएसटी, स्टेट जीएसटी, आईजीएसटी केंद्र और राज्यों द्वारा पारस्परिक रूप से सहमत दरों पर लगाए जाते हैं। जीएसटी परिषद की सिफारिश पर दरें क्या कर दी जाती हैं, अधिसूचित कर जाती हैं। जीएसटी परिषद, अब यहाँ पे जीएसटी परिषद हम आगे समझेंगे, अभी सिंपल से आप ये समझिए कि एक क्या है, एक संवैधानिक निकाय है जो किस चीज़ के लिए गठित किया गया है, जीएसटी संबंधित सभी निर्णय देने के लिए, जिसमें केंद्र सरकार के प्रतिनिधि होते हैं। केंद्र सरकार के प्रतिनिधि में केंद्रीय वित्त मंत्री और केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री होता है। इसके अलावा सभी राज्य सरकारों के वित्त मंत्री होते हैं। इसके अलावा जो आपका यूटी है, वहाँ से अगर किसी यूटी में विधानसभा है तो वो विधानसभा रहेगी तो सीधी सी बात है वित्त मंत्री रहेगा तो वो वित्त मंत्री आएगा, और अगर विधानसभा नहीं है तो वहाँ का जो लोक प्रशासक है या जो लेफ्टिनेंट जन गवर्नर है वो आएगा, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका परिषद पूरा क्या करती है यहाँ पर निर्णय लेती है। तो ये क्या हो गया पहला कि पारस्परिक रूप से दरें तय की जाती हैं, मतलब आपस में सहयोग से कि भाई जो राज्य सरकारें बोलेंगी, जो केंद्र सरकार बोलेंगी, दोनों आपसी सहमति से क्या कर लेंगे, दरें तय कर लेंगे। अगला आता है बहुगामी दरें। बहुगामी दरें तो इस चीज़ को हमने समझ चुके हैं कि पाँच पाँच परसेंट की, बारह परसेंट की, अठारह परसेंट की, अट्ठाईस परसेंट की दरें बनाई गई हैं। मतलब बहुत ज़्यादा क्या किया गया है, फ्लेक्सिबिलिटी लाई गई। जैसे हमने एक पढ़ा हुआ था चेलैया समिति का सुझाव, ठीक है। चेलैया समिति ने सुझाव दिया था, इस चीज़ को हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। चेलैया समिति ने सुझाव दिया था कि जीएसटी व्यवस्था में, सॉरी, जो कर व्यवस्था में कर वंचना होती है या टैक्स अवॉइडेंस होता है या टैक्स चोरी होती है, उसको रोकने के लिए सरकारों को क्या करना चाहिए कि जो कर की दर होती है उसमें बहुत ज़्यादा वो लाना चाहिए, छोटे छोटे अंतराल में कई सारी दरें रखी रखी जानी चाहिए, तो इस चीज़ को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। तो यहाँ पे जीएसटी में अगर देखोगे आप तो छोटे छोटे अंतराल में कई सारी दरें रखी गई हैं, जिसमें क्या है प्रमुखतः चार दरें आ जाती हैं, ठीक है, पाँच परसेंट की, बारह परसेंट की, अठारह परसेंट की, अट्ठाईस परसेंट की। और किस पे कितना टैक्स लगेगा ये डिपेंड करता है कि उस प्रोडक्ट या जो जो भी वस्तु है, जो भी सेवा है, उसका लग्जरियसनेस कैसे वैसे बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे क्या है, एक मतभेद रहता है सरकारों के, सरकार और अपोजिशन के मध्य। अपोजिशन का कहना है कि बाकी देशों की तरह भारत में भी क्या किया जाए, सिंगल सिंगल स्लैब बनाया जाए, मतलब एक ही दर रखी जाए।
अब बाकी देश जहाँ पे एक ही दर है वो सभी क्या हैं, विकसित राष्ट्र हैं, जबकि हमारे देश में ये हम विकसित नहीं हैं, हमारे देश में आपको हर वर्ग के लोग मिल जाएंगे, तो उन सभी का भी क्या रखना पड़ेगा, आपको ख्याल रखना पड़ेगा। तो जैसे मान लो अब यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट का स्लैब है, एक क्या है पाँच परसेंट का स्लैब है, तो पाँच परसेंट की जो स्लैब में चीज़ें हैं वो सीधी सी बात है सस्ती रहने वाली हैं, मतलब जो बेसिक नीड की जो चीज़ें हैं वो आप पाँच परसेंट में रख सकते हैं। पर अगर जो कोई वस्तु क्या है लग्जरियस है, लग्जरियस वस्तुओं को अगर आप क्या करते हैं उपभोग करते हैं, तो सीधी सी बात है आपके पास क्या है पूंजी अच्छी है, तो फिर उस अच्छी पूंजी पे आपको अच्छा टैक्स भी देना पड़ेगा जो कि अट्ठाईस परसेंट तक हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हमने देख लिया कि बहुत सारी दरें बनाई गई, बहुत सारी स्लैब्स बना दी गई हैं। तो ये पूरा क्या था आपका जीएसटी की विशेषताएं थी, जिसमें हमने क्या देखा आपका कि पहला तो ये आपूर्ति पक्ष पे लागू होता है, दूसरा ये गंतव्य पर लागू होता है, तीसरा दोहरा जीएसटी लगाया जाता है, पारस्परिक रूप से आपसी सहयोग से क्या किया जाता है, आपसी बातचीत के बाद क्या है दरें तय की जाती हैं, और क्या किया जाता है बहुत सारी दरें तय की गई हैं, बहुगामी दरें क्या की गई हैं, विकसित की गई हैं। ठीक है, अब आता है अगला जीएसटी के प्रकार। जीएसटी के प्रकार अभी तक के डिस्कशन में हमने कई सारे समझ लिए हैं, इनको डिटेल में देख लेते हैं। सबसे पहले आता है आपका सेंट्रल जीएसटी, जिसको क्या बोलते हैं, केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर। तो केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर, इस चीज़ को हम पहले भी समझ चुके हैं कि जब आपका राज्य सर जीएसटी के पहले जो व्यवस्था चल रही थी अप्रत्यक्ष कर के रूप में, उसमें राज्य सरकारें अपना अलग टैक्स लगाती थी, केंद्र सरकारें अपना अलग टैक्स लगाती थी। केंद्र सरकारों की जो टैक्सों की संख्या होती थी अप्रत्यक्ष वाले में, उसमें लगभग कितनी जाती थी, पंद्रह से बीस के बीच जाती थी। ठीक है, पंद्रह से बीस प्रकार के टैक्स लग रहे थे, जिसमें प्रमुखता क्या होता था आपका केंद्रीय उत्पाद शुल्क लग रहा है, आबकारी शुल्क लग रहा है, सीमा शुल्क देते थे, आपका इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ती थी, एक्सपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ती थी, बिक्री कर देना पड़ता था। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों को क्या कर दिया गया, जीएसटी के तहत समाहित कर दिया गया। और ये जो सेंट्रल जीएसटी है इसको केंद्र सरकार द्वारा आरोपित किया जाता है, केंद्र सरकार द्वारा वसूला जाता है, और केंद्र सरकार ही अपने पास इसको क्या कर लेती है, रख लेती है। ठीक है, उसके बाद आता है आपका S G S T, state GST. अब स्टेट जीएसटी में क्या होता है, तो अगेन राज्य सरकारें बहुत सारे कर लगा रही थी, जैसे कि क्या हो, हो गया आपका, राज्य सरकार एक लगाती थी जो कर था वो था VAT, value added tax. Value added tax क्या होता है, मूल्यवर्धित कर क्या होता है, इसके बारे में हमने उसमें पिछले वीडियो में समझ चुके हैं। ठीक है, तो सरकार, राज्य सरकारें वैट लगा रही थी। इसके अलावा राज्य सरकारें क्या कर रही थी, बिक्री कर या क्रय कर लगा रही थी, चुंगी कर लगा रही थी। अब जैसे क्या होता है, केंद्र सरकार क्या लगाती है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाती है। अगर कोई वस्तु हमारे देश से, कोई वस्तु या सेवा हमारे देश से बाहर जाती है तो उसमें क्या लगाया जाता है, एक्सपोर्ट ड्यूटी। अगर कोई हमारे कोई वस्तु या सेवा दूसरे देश से हमारे देश की सीमा में आती है तो उसको क्या लगाते हैं हम, इंपोर्ट ड्यूटी लगाते हैं, आयात शुल्क लगाते हैं।
सेम कॉन्सेप्ट का पालन देश के अंदर राज्य सरकारों द्वारा किया जाता है। वो किस रूप में करते हैं राज्य सरकारें, एक तरीके से देखा जाए तो चुंगी कर के रूप में। चुंगी क्या होता है कि बॉर्डर से अगर जैसे एमपी बॉर्डर है और दूसरी तरफ क्या है महाराष्ट्र से कोई चीज़ हमारे मध्य प्रदेश में आती है तो हम क्या करेंगे, वहाँ पे चुंगी कर वसूलेंगे। ऐसी व्यवस्था चलती थी। तो इसको भी जीएसटी में समाहित कर दिया गया। मनोरंजन कर, विज्ञापनों पर कर, विलासिता कर, लॉटरी, सट्टा, जुआ, इन सभी चीज़ों पे क्या किया जाता था, टैक्स वसूला जाता था। तो जीएसटी के बाद क्या हो गया, इन सभी चीज़ों को जीएसटी में समाहित करके राज्य सरकारों ने क्या कर दिया, एसजीएसटी को स्वयं लगाना चालू किया और स्वयं वसूलना चालू किया और पैसा अपने पास रखना चालू कर दिया। ठीक है, तीसरा प्रकार आता है आपका आईजीएसटी का, इंटीग्रेटेड जीएसटी। ऊपर हमने इसको डिस्कस किया था। अब इसमें क्या होता है, ये एक एकीकृत प्रावधान है, केंद्र और राज्य सरकार दोनों के लिए समाहित प्रावधान। इसके तहत क्या किया जाता है, सिंपल सा, कि इस कर को राज्य सरकार, केंद्र सरकार क्या करती है, आरोपित करती है, केंद्र सरकार ही क्या करती है, इसको वसूलती है। पर आखिरी में क्या होता है, केंद्र सरकार इसको अपने पास नहीं रखती है, केंद्र सरकार इसको विभिन्न राज्य सरकारों के मध्य या सभी राज्य सरकारों के मध्य क्या करती है, वितरित कर देती है उन वित्त आयोग की सिफारिश सिफारिशों के अनुरूप। ठीक है, वित्त आयोग और नीति आयोग की सिफारिशों के अनुरूप इसको वितरित कर देती है। तो ये क्या हो गया आपका आईजीएसटी। एक चौथा प्रकार भी आ जाता है, वो है आपका यूटीजीएसटी। देखो अब जहां राज्य सरकारें हैं वहां एसजीएसटी आ जाएगा, पर हमारे यहाँ पे राज्य के साथ साथ केंद्र केंद्र शासित प्रदेशों की व्यवस्था भी है। अब वो जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनमें क्या आ जाता है आपका यूटीजीएसटी लागू होता है। तो अब यूटीजीएसटी में क्या है, देखो कि कुछ कुछ यूटीज ऐसी हैं, कुछ यूटीज मतलब तीन ही यूटी ऐसी हैं जिसमें क्या है आपका सरकारें होती हैं। कौन कौन सी यूटीजीएसटी आपका विधानसभा होती है, जहाँ पुडुचेरी हो गई, जम्मू कश्मीर हो गई, दिल्ली हो गई। पुडुचेरी और दिल्ली में अभी सरकारें क्या है चल रही हैं, विधानसभाएं चल रही हैं। जम्मू कश्मीर में अभी विधानसभा नहीं चल रही है, जल्दी चुनाव होंगे उसके बाद वो प्रक्रिया में आ जाएगा। ठीक है, तो इसके अलावा क्या है आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दमन द्वीप, दादर नगर, ठीक है, लद्दाख, यहाँ पे क्या है कोई विधानसभा नहीं है। और वर्तमान में अगर देखा जाए वर्तमान परिस्थितियों में तो जम्मू कश्मीर में भी कोई विधानसभा नहीं है। तो इन सभी को क्या हो जाता है, इन सभी के उसको जीएसटी को केंद्र सरकार लगाती है, केंद्र सरकार वसूलती है और फिर केंद्र सरकार इनको क्या कर देती है, वितरित कर देती है। और जहां विधानसभाएं हैं वो खुद ही लगा लेते हैं, खुद ही अपना कलेक्शन कर लेते हैं, खुद ही उनका प्रयोग कर लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या था आपका यूटीजीएसटी था। अब अगला आता है कि जीएसटी के संबंध में क्या-क्या संवैधानिक उपबंध किए गए। तो देखो इस चीज़ को हमने पहले भी समझा हुआ है कि संविधान में 101वां क्या किया गया, संविधान संशोधन अधिनियम पारित करके क्या किया गया, कुछ परिवर्तन किए गए। कुछ जगह, कुछ जगह क्या किए गए, नए आर्टिकल जोड़े गए, कुछ जगह पुराने आर्टिकलों की परिभाषा में परिवर्तन किया गया या भाषा में परिवर्तन किया गया। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले आता है आपका आर्टिकल 246।
आर्टिकल 246 में क्या किया गया, तो केंद्र सरकार को और केंद्र, केंद्र जीएसटी लगाने के लिए, राज्य सरकारों को एसजीएसटी लगाने के लिए और केंद्र सरकार को आईजीएसटी लगाने के लिए अधिकार प्रदान किया गया। मतलब केंद्र सरकार और राज्य सरकारें जीएसटी लगा सकती हैं, इस संबंध में अधिकार दिए गए 246 के तहत, ठीक है। अगला है आपका 269। 269 के तहत क्या किया गया, तो जो केंद्रीय बिक्री कर लगाया जाता था, सेंट्रल सेल टैक्स लगाया जाता था अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर, उसके संबंध में क्या किया गया, यहाँ पर प्रोविजन किया गया। इसके अलावा क्या आता है 269 ए। 269 ए में क्या किया गया, तो अंतर्राज्यीय विनिमय पर कर लगाया गया। अंतर्राज्यीय विनिमय क्या होता है कि एक राज्य और दूसरे राज्य के मध्य जो क्रय विक्रय हो रहा है, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, ऐसे विभिन्न राज्यों के मध्य जो व्यापार हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा आयात पर सीमा शुल्क, आयात पर सीमा शुल्क लगा दिया गया, आपका इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी गई एक तरीके से, ठीक है, आईजीएसटी लगाया गया उसमें, जहां अंतिम राज्य होगा उपभोक्ता राज्य वहां पे कर लगेगा। इसके अलावा एसईजेड से वस्तु सेवा बाहर निकालने पर आईजीएसटी लगेगा। मतलब अगर आपका कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, जैसे उदाहरण के लिए हमारे मध्य प्रदेश में स्पेशल इकोनॉमिक जोन हो गया पीथमपुर, वहाँ से कोई वस्तु अगर बाहर निकलती है, वहाँ से कोई सेवा अगर बाहर निकलती है एक्सपो, एक्सपोर्ट होने के लिए या कहीं बिक्री के लिए, तो उस पर क्या लगेगा आपका इंटीग्रेटेड जीएसटी लगेगा। इसके अलावा आर्टिकल 268 ए है, इसमें क्या किया गया है, तो सर्विस टैक्स में आर्टिकल ऑफ संविधान से हटा दिया। देखो पहले क्या होता था, सेवा कर लगाया जाता था, पहले क्या होता था, सेवा कर लगाया जाता था, सेवा कर क्या हो गया, उसको समाप्त कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि उसको सेवा कर को जीएसटी में शामिल कर दिया गया। इसके अलावा आर्टिकल 270, तो इसमें क्या किया गया, वे कर जो केंद्र सरकार लगाता था और वसूलता था उनको और केंद्रों में क्या कर देता था, वितरित कर देता था। तो देखो केंद्र सरकार क्या करता है, आईजीएसटी लगाता है, आईजीएसटी का एक आधा हिस्सा कहाँ हो जाता है, राज्यों के मध्य वितरित कर दिया जाता है। तो ये क्या था पूरा आपका जीएसटी की संवैधानिक व्यवस्था थी। अब इसमें इस जीएसटी की संवैधानिक व्यवस्था में सिर्फ एक आर्टिकल बचता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आपका जीएसटी परिषद संबंधित आर्टिकल 279 ए। आर्टिकल 279 ए एक नया आर्टिकल है, इसको 101वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था 2016 में, ठीक है। तो इसमें क्या किया गया है, देखो अब क्या होता है जीएसटी परिषद की संरचना में। तो जीएसटी से संबंधित मुद्दों पर केंद्र और राज्य सरकारों को सिफारिश करने के लिए एक संवैधानिक निकाय की व्यवस्था की गई है। उस संवैधानिक निकाय को हम क्या बोलते हैं, जीएसटी परिषद बोलते हैं। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री करता है और अन्य सदस्य केंद्रीय राजस्व या वित्त मंत्री तथा सभी राज्यों के वित्त मंत्री या कराधान के प्रभारी मंत्री होते हैं। अब इसमें क्या-क्या सदस्य होते हैं पहले इस चीज़ को समझ लो। अध्यक्ष तो कौन होता है, केंद्रीय वित्त मंत्री जो होता है उसका अध्यक्ष होता है, पहला पॉइंट तो डाउट नहीं है इसमें। अब इसमें सदस्य में क्या होते हैं, तो केंद्र सरकार के और कौन सदस्य होंगे, तो केंद्र सरकार का केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री जो होगा वो इसका सदस्य होता है।
केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री, ठीक है। अब आता है कि इसमें और अन्य इसके अलावा सदस्य क्या है, तो राज्य सरकारों के प्रतिनिधि होते हैं, राज्य सरकारों के जो वित्त मंत्री होते हैं वो सभी इसके सदस्य होते हैं। किसी यूटी में अगर विधानसभा है तो वहाँ का वित्त मंत्री आएगा, और किसी यूटी में अगर विधानसभा नहीं है तो वहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर या प्रशासक जो है एडमिनिस्ट्रेटर वो आएगा, ठीक है। ये क्या है, एक संघीय निकाय। एक संघीय निकाय का मतलब क्या होता है, संघीय निकाय का मतलब क्या होता है, एक तरीके से क्या बोलना चाहिए इसको इंग्लिश में, फेडरल बॉडी। क्या बोलना चाहिए, फेडरल बॉडी। तो देखो फेडरल, ये संघीय शब्द जहाँ भी आए या फेडरल शब्द जहाँ भी आए या फेडरलिज्म शब्द जहाँ भी आए, ठीक है, संघवाद टाइप से, इसका मतलब सिंपल सा होता है कि जो भी बात की जा रही है उसमें केंद्र और राज्य दोनों की बराबर की सहभागिता है। अगर हम बोलते हैं भारतीय जो शासन व्यवस्था एक संघवाद पर आधारित है, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे शासन करने के लिए केंद्र और राज्य सरकारें एक दूसरे का सहयोग करके काम करती हैं। केंद्र और राज्य सरकारें यहाँ पर शासन करने के लिए बराबर रूप से क्या हैं, उत्तरदायी हैं, ठीक है। तो एक संघीय निकाय हो गया जहाँ पे क्या होता है, केंद्र और राज्य दो, दोनों का क्या होता है, उचित प्रतिनिधित्व होता है, ठीक है। अब अगला आता है आपका जीएसटी परिषद की संरचना। देखो जीएसटी परिषद की संरचना अभी हमने जो भी डिस्कस किया वही थी पूरी, कि जिसमें केंद्र, देखो केंद्रीय मंत्री होता है, केंद्रीय वित्त मंत्री जो अध्यक्ष होगा, और केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री होगा जो कि सदस्य होगा। बाकी सदस्य कौन होंगे, तो सभी राज्यों के वित्त मंत्री और जो आपका यूटीज हैं वहाँ के वित्त मंत्री, अगर विधानसभा है और अगर नहीं है तो प्रशासक या लेफ्टिनेंट गवर्नर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पॉइंट क्या याद रखना है कि कोरम कितना होता है। कोरम का मतलब क्या होता है, जैसे क्या है आपका संसद में, लोकसभा में कोरम कितना होता है, वन टेंथ का। आर्टिकल 75 क्या बोलता है, कोरम कितना होगा, वन टेंथ का होगा। मतलब आप वन टेंथ का नहीं बोलना चाहिए, दस प्रतिशत का होगा, ठीक है। दस प्रतिशत का मतलब टोटल मेंबर्स का दस प्रतिशत लोग क्या होने चाहिए, उपस्थित होने चाहिए, तभी क्या होगा, सदन की कार्यवाही चालू होगी। सिंपल सा कोरम का मतलब होता है कि भाई इतने कम से कम सदस्य हों, इसी को क्या बोलते हैं, गणपूर्ति बोलते हैं। तो यहाँ पर जो गणपूर्ति या कोरम होना चाहिए जीएसटी परिषद में, वो पचास परसेंट की होनी चाहिए कि अगर टोटल मेंबर्स में से पचास परसेंट उपस्थित हैं तो ही सदन की तो ही परिषद की कार्यवाही संचालित की जा सकती है, अन्यथा संचालन नहीं होगा, ठीक है। कोरम हो गया। अब इसमें आता है कि केंद्र सरकार का कुल मत मूल्य कितना होता है और राज्य सरकार का। तो देखो मान के चलो कि टोटल जो वोट वैल्यू है वो हंड्रेड परसेंट की है, टोटल जो वोट वैल्यू है वो हंड्रेड परसेंट की है, तो उस हंड्रेड परसेंट में से केंद्र सरकार के पास मात्र कितना होता है, वन थर्ड की वोट वैल्यू होती है। बाकी टू थर्ड की जो वोट वैल्यू है वो किसके पास होती है, राज्य सरकारों के पास। इतना समझ में आया कि वोट वैल्यू केंद्र सरकार के पास मात्र वन थर्ड की है, बाकी टू थर्ड की वोट वैल्यू किसके पास है, राज्य सरकारों के पास। तो अब प्रश्न यहाँ पे उठता है कि फिर इसमें निर्णय कैसे होता है। तो यहाँ पे जो निर्णय होता है उसके लिए किसी भी अगर प्रस्ताव को पारित करना है आपको, किसी भी प्रस्ताव को कानून बनाना है अगर आपको, तो वहाँ पे जो वोट वैल्यू होगी वो कितने की, की होगी आपकी, 75% की, मतलब केंद्र और राज्य सभी मतलब टोटल सदस्य मिला करके किसी भी प्रावधान पे, किसी भी प्रोविजन पे, किसी भी प्रस्ताव पे अगर 75% सकारात्मक वोट करते हैं तो ही संबंधित जो प्रोविजन है, प्रस्ताव है, क्या बन पाएगा, जीएसटी का अंग बन पाएगा या कानून बन पाएगा। ठीक है, तो ये क्या था आपका पूरा एक तरीके से जीएसटी की संरचना थी। अब आता है जीएसटी के फायदे क्या होते हैं। तो पहला फायदा इसमें क्या है, उपभोक्ता के नज़रिए से। दूसरा फायदा हम देखेंगे जो उत्पादक है उसके नज़रिए से। तीसरा फायदा हम देखेंगे सरकार के नज़रिए से। ठीक है, उपभोक्ता के नज़रिए से अगर हम बात करें तो जीएसटी किस कैसे लाभकारी है, तो वस्तुओं सेवाओं की कीमतों में कमी आई है। देखो ये बात पॉइंट बिल्कुल कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सही है। आज की तारीख में थोड़ा सा असर कम दिख रहा होगा क्योंकि मुद्रास्फीति में वृद्धि हुई है, पर अल्टीमेटली अगर आप देखेंगे तो जिन वस्तुओं पे कलेक्टिव अलग अलग प्रकार के टैक्स लग करके वो कलेक्टिव रूप टैक्स हमको 40% तक पहुंच जाता था, अब वो टैक्स मैक्सिमम 28% तक पहुंच रहा है। और वो भी जो 28% पहुंच रहा है वो सभी वस्तुओं पे नहीं पहुंच रहा है, सिर्फ लग्जरियस वस्तुओं पर पहुंच रहा है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं वस्तु सेवाओं की कीमतों में क्या हुई है, कमी आई है। इसके अलावा देश भर में एक ही कीमत है। अब पहले क्या होता था, राज्य सरकारें अपना अलग टैक्स लगाती थी, तो किसी राज्य सरकार का जो वैट जो वैट है, जो सेल टैक्स है, जो चुंगी कर है, वो अलग है, किसी का अलग है, किसी का अलग है, सबके उसमें मात्रा में परिवर्तन आता था, गुणात्मक परिवर्तन, मात्रात्मक परिवर्तन देखने को मिलता था। इससे क्या होता था, किसी राज्य में कोई वस्तु सस्ती है, किसी राज्य में कोई वस्तु क्या हो जाती थी, महंगी हो जाती थी। पर अब जीएसटी के बाद क्या हो गया है, पूरी एकीकृत व्यवस्था के कारण पूरे देश में किसी भी वस्तु की कीमत सदैव क्या रहने वाली है, बराबर रहने वाली है। इसके अलावा सरलीकृत करण प्रणाली है। हाँ, व्यवस्था क्या हो गई, सरल हो गई। देखो अब जीएसटी फाइल करना क्या है, बहुत ही आसान बना दिया गया है पूरी डिजिटल व्यवस्था के माध्यम से। इसके अलावा कैस्केडिंग प्रभाव समाप्त कर दिया गया। देखो कैस्केडिंग प्रभाव क्या होता था कि भाई आपका उत्पादन से लेकर के उपभोग के स्तर तक जो हमारा प्रोडक्ट है या जो हमारा वस्तु या सेवा है अलग अलग चरणों से गुजरता था। अब ये अलग अलग चरणों से गुजरने के दौरान क्या होता था, हर चरण पर टैक्स लगाया जाता था, हर चरण पर क्या किया जाता था, कर लगाया जाता था, जो कि कंपाउंड टैक्स के रूप में या टोटल टैक्स के रूप में हमको क्या मिलता था, आखिरी में जुड़कर मिलता था। तो ये जो अलग अलग चरणों पर टैक्स लगाने की जो परंपरा थी ये क्या हो गई, फाइनली समाप्त हो गई। तो यही क्या था आपका कैस्केडिंग प्रभाव था। ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका उपभोक्ता के नज़रिए से लाभ हो गए। अब आता है कि व्यापारी के नज़रिए से क्या लाभ है। तो व्यापारी के नज़रिए से पहला लाभ क्या है, देखो तो जीएसटी के प्रावधानों में एक प्रावधान शामिल है कि अगर आपका व्यापार 20 लाख रुपए तक का है, अगर आपका व्यापार 20 लाख रुपए तक का है तो आपको कोई जीएसटी नहीं देना है। देखो जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा आपको पोर्टल में, जीएसटी आपको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, पर बाद में सरकार अगर आपका 20 लाख रुपए से कम का कारोबार है तो उस फाइल किए गए रिटर्न को क्या कर देगी, वापस कर देगी। ठीक है, तो जीएसटी रिटर्न आप जो भी फाइल करेंगे, अगर आपका 20 लाख रुपए से कम का व्यापार, सरकार उसको क्या करती है, वापस कर देती है।
ठीक है। और उत्तर पूर्व, ये जो 20 लाख है पूरे देश के लिए है, पर उत्तर पूर्वी सीमा के जो राज्य हैं उनके लिए यही क्या हो जाता है, 10 लाख। अगर आप पूर्वोत्तर क्षेत्रों में कोई अपना व्यापार कर रहे हैं तो वहाँ पे मात्र 10 लाख रुपए में क्या करना, आपका काम हो जाना है, ठीक है। तो जो छोटे व्यवसायी लोग होते हैं, जो एमएसएमई सेक्टर के छोटे छोटे लोग होते हैं, ठीक है, कहीं कोई पापड़ उद्योग चल रहा है, कहीं कोई अगरबत्ती या दिया सलाई का उद्योग चल रहा है, बहुत छोटे उद्योग चल रहे हैं, घरों से चल रहे हैं, ठीक है, तो इनके लिए क्या हो जाता है, एक लाभदायक लाभदायक चीज़ हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा व्यापारिक क्या लाभ है, पारदर्शिता आ गई है। देखो पारदर्शिता आ गई का मतलब क्या होता है कि अब वो जीएसटी किसको फाइल कर रहे हैं, जीएसटी कहाँ जा रहा है, ये पूरी चीज़ क्या हो जाती है, एक तरीके से पारदर्शी बनी रहती है। और उनने जो जीएसटी दिया है उससे एक तरीके से टोटल कितना कलेक्शन हुआ, ये आपको मंथ के एंड में क्या चल जाता है, पता चल जाता है कि जैसे क्या हुआ, अभी क्या चल रहा है, दिसंबर मंथ चल रहा है, तो दिसंबर मंथ में टोटल जीएसटी कलेक्शन कितना हुआ है ये 1 जनवरी को हमको क्या हो जाएगा, पता चल जाएगा। सरकार क्या करती है, डेटा रिलीज करती है, 2017 से रिलीज कर रही सरकार है ना। तो व्यवस्था में क्या है, एक तरीके से पारदर्शिता है। इसके अलावा क्या है, आसान उधार। देखो ये क्या है, एक अच्छा वो कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा कि अब हुआ क्या एग्जैक्टली कि कौन सा व्यापारी साल भर में, महीने भर में कितना व्यापार कर रहा है, ये उसके जीएसटी उसमें नंबर से पता चल जाएगा कि भाई उसने कितने की बिक्री की, कितने की खरीदी की, ये उसके जीएसटी नंबर में पूरा क्या हो रहा है, डेटा दर्ज हो रहा है। अब अगर आप कहीं से बाजार से उधार उठाने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहले उधारी देने वाला व्यक्ति क्या करेगा, आपकी साख, आपके क्रेडिट को क्या करेगा, आंकेगा। अगर आपको उस, अगर उसको लगता है कि आपका व्यापार एक सीमित, एक क्या है, एक अपर लिमिट से, एक क्षमता से काफ़ी अच्छा हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, तो फिर उसको समझ में आएगा कि भाई आपका व्यापार अच्छा चल रहा है, तो आप क्या कर रहे हैं, आपको उधारी दे देगा, क्योंकि उसको भरोसा है कि चूंकि आपका व्यापार अच्छा चल रहा है तो आप पैसा उसको क्या कर देंगे, वापस कर देंगे। तो यही पॉइंट लिखा हुआ है कि डिजिटलाइजेशन ने समाज में लेन देन काफ़ी आसान ला दिया है, उपभोक्ता और व्यापारी दोनों के लिए जीवन को आसान बना दिया है। जीएसटी ने अपने सिस्टम पर हर वित्तीय लेन देन की रिकॉर्डिंग को लाया है। यही हमने पॉइंट डिस्कस किया कि व्यापारी ने साल भर में या महीने भर में कितना खरीदी की, कितना बिक्री की, उसका पूरा रिकॉर्ड होता है उसमें। छोटे बड़े व्यवसायी अपने लेन देन के रिकॉर्ड को उसमें रखते हैं, ठीक है। इस रिकॉर्ड को बनाए रखने से बैंकों और अन्य व्यवसायों से ऋण लेना बहुत आसान होता है। अब, अब मान लो उदाहरण के लिए आप किसी बैंक के पास ही जाते हैं कि भाई हमको अपना व्यवसाय वो करना है, बढ़ाना है, तो उसके लिए हमको लोन चाहिए है, तो बैंक सबसे पहले आपका साख चेक करेगा, क्रेडिट चेक करेगा, और वो कहाँ से चेक होगा, आपके बैंक अकाउंट से और दूसरा आपके जीएसटी नंबर से, और उन तो तुरंत पता चल जाएगा कि आपको आ, वो देना चाहिए, ऋण, ऋण देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, वो उनको तुरंत पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो, उपभोक्ता के नज़रिए से लाभ हो गया। अब आता है सरकार के नज़रिए से क्या लाभ है। तो सरकार के नज़रिए से अगर लाभ देखें तो देखो 50 प्रकार के सरकार को क्या करना था, करना पड़ता था पहले, लगभग 20 से 25 प्रकार के टैक्स लगाने पड़ते थे। अब ये जो 20 से 25 प्रकार के टैक्स लगा रहे हैं, इसके लिए सरकार को क्या करना पड़ेगा, बहुत बड़ा प्रशासनिक तंत्र नियुक्त करना पड़ेगा। ये प्रशासनिक तंत्र की नियुक्ति में क्या जाता था, अनावश्यक प्रशासनिक खर्चा जाता था। तो सरकार को यहाँ क्या लाभ हो गया कि संग्रहण की प्रक्रिया आसान हो गई, सरकार का पैसा बच गया।
इसके अलावा एक बहुत बड़ा जो फ़ायदा हुआ है वो है विदेशी निवेश में। देखो, हमारे यहाँ पे अधिकांश इन्वेस्टर्स इसलिए नहीं आते हैं क्योंकि हमारे यहाँ की जो व्यवस्थाएं हैं वो बहुत ज़्यादा जटिल हैं। उनमें से जटिल व्यवस्थाओं में एक व्यवस्था थी आपकी टैक्सेशन पॉलिसी। अब इसमें होता क्या था कि भाई जब पंद्रह तरह के बीस तरह के आप टैक्स वसूलेंगे, कोई व्यापारी आके यहाँ पे निवेश करता है विदेशी व्यक्ति, तो उसको क्या है वो इस इस व्यवस्था में फंसना नहीं चाहेगा वो, ठीक है। तो सीधी सी बात है, फिर होता क्या था यहाँ पे, वो निवेश नहीं करेगा। पर जब एकीकृत व्यवस्था आ गई, प्रक्रिया आसान हो गई, घर बैठे सब जीएसटी फाइल हो रहा है, तो फिर क्या करने लग गया, इसमें से निवेश बढ़ने लग गया। तो आप देखेंगे अगर इसके समय में 2017 में अगर आप जाएंगे तो हमारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो रिपोर्ट आती है वर्ल्ड बैंक की, उसमें हम लगभग 130-140 रैंक के आसपास होते थे। पर आज की तारीख में इस व्यवस्था जीएसटी व्यवस्था के आने के बाद हम देखो अन्य फैक्टर का भी प्रभाव रहा है, पर एक फैक्टर तो जीएसटी भी रहा ना उसमें, तो आज की तारीख में हम उसकी वजह से क्या हो गए हैं, सिक्सटी थर्ड रैंक पर आ गए हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में आज की तारीख में हम कितने नंबर पर हैं, सिक्सटी थर्ड रैंक में आ गए हैं, ठीक है। तो ये आपका विदेशी निवेश में फ़ायदा हुआ है। इसके अलावा आयात निर्यात उद्योग में बढ़ावा मिला। तो सीधी सी बात है, जब आपका जीएसटी व्यवस्था में सुधार होगा, कर व्यवस्था में सुधार होगा, लोगों को सहूलियत होगी, तो लोग अपने व्यापार में क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे। उससे क्या होगा, आयात निर्यात में वृद्धि होगी। तो ये तो क्या थे जीएसटी के फायदे थे। पर जीएसटी कोई बहुत अच्छी एकदम परफेक्ट व्यवस्था नहीं है, ठीक है। इसमें भी क्या है, कुछ ना कुछ नुकसान है। अब देखते हैं कि जीएसटी के नुकसान क्या है। तो पहला तो क्या है, राजकोषीय संघवाद को क्या पहुंचता है, खतरा पहुंचता है। अब देखो संघवाद क्या है तो हमको पहले ही समझ लिया है हमने कि राज्य और सरकारें क्या कर रही हैं, इस सहयोगात्मक रवैये के साथ काम कर रही हैं। अब यहाँ पे आता है कि राजकोषीय संघवाद को नुकसान कैसे पहुंचता है। तो देखो 2017 के पहले एक पॉइंट जान लो कि भाई जीएसटी लागू क्यों नहीं हो पा रहा था। 2017 के पहले जीएसटी लागू क्यों नहीं हो पा रहा था? आज की सरकार में जो प्रधानमंत्री हैं, जो नेता हैं, वो सभी उस उस व्यवस्था क्या कर रहे थे, विरोध करते थे, स्वयं प्रधानमंत्री विरोध करते थे। तो कुछ कारण रहा होगा विरोध करने का, ठीक है। तो देखो इस चीज़ को समझो कि जीएसटी लागू होने के बाद, अब जीएसटी में अगर हम देखा, जीएसटी के पहले जो अप्रत्यक्ष कर वसूलते थे, एक, एक तरीके से देखा जाए तो टोटल टोटल लगभग लगभग 35 से 40 परसेंट टैक्स वसूलते थे, अलग अलग प्रकार के छोटे छोटे टैक्सों को मिला करके 30-35 तक चला जाता था आराम से, ठीक है। अब हुआ क्या, जैसे जीएसटी लागू हुआ तो जो मैक्सिमम टैक्स है वो तो 28 परसेंट हो गया, वो भी सिर्फ लग्जरियस वस्तुओं पे, बाकी सभी वस्तुओं पे तो 18 परसेंट तक में ही सिमट जाता है टैक्स। इससे हुआ क्या, राज्य सरकारों की कमाई कम हो गई, राज्य सरकारों का राजस्व संग्रहण में क्या आ जाएगी, कमी आ जाएगी। इस कारण सरकारें क्या करती थी, राज्य सरकारें क्या करती थी, विरोध करती थी, इस कारण जीएसटी लागू नहीं हो पाता था। पर जब 2017 में लागू हुआ तो उसमें केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को वादा किया कि अगले पाँच वर्षों तक हम आपके नुकसान की क्या करेंगे, भरपाई करेंगे।
अब हम आपके नुकसान की भरपाई करने का मतलब क्या होता है कि राजस्व जितना भी संग्रहण हो रहा है राज्य सरकारों का, उसमें पुराने जो इस पैटर्न है उसके हिसाब से कमी को देख करके बचा हुआ पैसा राज्य सरकार, केंद्र सरकार क्या करेगी, राज्य सरकारों को पे करेगी। अब हुआ क्या, ये ये जो वादे के अनुसार केंद्र सरकार क्या कर रही थी, राज्य सरकारों को पे कर रही थी, पर इस बीच में हुआ क्या, समस्या कहाँ से खड़ी हो गई, नुकसान, इस राजकोषीय संघवाद को दिक्कत कहाँ से खड़ी हो गई कि बीच में क्या आ गया, कोरोना आ गया। अब इससे हुआ क्या, कोविड की वजह से सभी उद्योग धंधे व्यापार आदि क्या हो गए, बंद हो गए। अब उद्योग धंधे व्यापार आदि बंद होने से व्यापार व्यवस्था क्या हो गई, आयात निर्यात पूरा क्या हो गया, क्रय विक्रय क्या हो गया, पूरा ठप पड़ गया। मतलब केंद्र सरकार को जीएसटी संग्रहण प्राप्त नहीं हुआ, केंद्र सरकार को जीएसटी प्राप्त होना बंद हो गया, केंद्र सरकार के राजस्व में क्या आ गई, कमी आ गई। इससे क्या हुआ, केंद्र सरकार के राजस्व में जब कमी आई, धन में पूंजी में कमी आई, तो वो फिर राज्य सरकारों को कहाँ से दे देगी। पर राज्य सरकारें तो क्या बोल रही हैं कि भाई आपने वादा किया था इसलिए आपको देना पड़ेगा, आप कहाँ से दे रहे हो वो आपकी मर्जी है। इस कारण क्या होता है, राजकोषीय संघवाद को क्या होता है, खतरा उत्पन्न होता है। ठीक है, हमने जो भी डिस्कस किया यहाँ पे लिखा हुआ है, आप उसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगला जो नुकसान है वो क्या है, पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा रेखांकित मुद्दे। अब देखो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, एन के सिंह है। उन्होंने कुछ मुद्दे बताए हुए हैं। कुछ मुद्दे क्या क्या है भाई, कि भाई शासन की दरों में बहुलता बहुत ज़्यादा है, जो टैक्स स्लैब से बहुत ज़्यादा है, एक उनका भी वो है कंसर्न है। दूसरा कि पूर्व हमने देखा हुआ पाँच पाँच स्लैब बनाई हुई है। इसके अलावा पूर्वानुमान के मुकाबले जीएसटी संग्रह में कमी। अब जीएसटी जब व्यवस्था आई थी तो एक अनुमान लगाया गया था कि लगभग डेढ़ लाख करोड़ रुपए पर मंथ का कलेक्शन होगा, पर किसी भी मंथ में अभी तक एक लाख दस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा कलेक्शन नहीं गया है और कई बार किसी किसी मंथ में ये कलेक्शन नब्बे हज़ार करोड़ रुपए तक घट के आ जाता है। इसके अलावा जीएसटी संग्रह में उच्च अस्थिरता है, वही अस्थिरता बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा रिटर्न दाखिल करने में असंगति, देखो रिटर्न दाखिल करने की प्रक्रिया आसान तो हुई है डिजिटलाइजेशन की वजह से, पर जिसको भी ये काम दे के रखे हैं, इन्फोसिस को ये काम दे दिया गया है, वो उस व्यवस्था को सही तरीके से संचालित नहीं कर पा रहे हैं। सेम समस्या कहाँ पे जाती है, आपके डीटीसी में जाती है, डायरेक्ट टैक्स कोड के संबंध में जो बात की गई है उसमें जो व्यवस्था बनाई गई है प्रत्यक्ष कर पे करने के लिए, आईटीआर फाइल करने के लिए, उसमें भी सेम समस्या जाती है, इन्फोसिस अच्छे से मैनेज नहीं कर पाता उसको। ठीक है, जब देखो उनके सर्वर डाउन रहते हैं। इसके अलावा मुआवजे मुआवजे को लेकर केंद्र और राज्य सरकारों की निर्भरता। अब देखो यहाँ पे मुआवजे का मतलब क्या है, इस चीज़ को समझो। तो जीएसटी व्यवस्था के तहत कुछ लोगों को माफ़ किया गया, वो कुछ लोग क्या हैं कि अगर आप सामान्य जगहों पे व्यापार करें तो 20 लाख रुपए तक के, और पूर्वोत्तर क्षेत्र में व्यापार करें 10 लाख रुपए तक के जो व्यापारी हैं उनको माफ़ किया गया है। मतलब इनको मुआवजा लौट, इनको क्या है, उनका जीएसटी लौटाया जाएगा। इसके अलावा जो धार्मिक प्रतिष्ठान होते हैं उनको भी क्या किया जाएगा, उनका जीएसटी लौटा दिया जाएगा।
धार्मिक प्रतिष्ठान में जैसे उदाहरण के लिए आप एक केस हुआ था लगभग छः से सात महीने पहले, वो क्या था आपका हरमिंदर साहिब का, गोल्डन टेम्पल का। अब हरमिंदर साहिब क्या करता है, टैक्स पे करता है, लेकिन धार्मिक प्रतिष्ठान के तहत उसको छूट मिलेगी, मतलब केंद्र सरकार द्वारा वो जीएसटी क्या किया जाएगा, वापस किया जाएगा। पर केंद्र सरकार पिछले दो साल से उनको जीएसटी वापस नहीं कर रही थी, ये मुद्दा बन गया, राजनीतिक मुद्दा बना, चूंकि अब चुनाव है वहाँ पे, उनने मुद्दा उठाया, तो बाद में आनन फानन में क्या किया, केंद्र सरकार को ये लौटाना पड़ा। और जो केंद्र सरकार दो साल से नहीं लौटा पा रही थी, उसको टोटल जो अमाउंट बना वो लगभग डेढ़ से दो सौ डेढ़ से दो सौ करोड़ के बीच का बना, मतलब बहुत ज़्यादा जीएसटी है। सीधी सी बात, हरविंदर साहिब में बहुत ज़्यादा डोनेशन आता है, उसका बहुत ज़्यादा आय आय बनती है, उस सबको उनको टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। पर यहाँ पे क्या हो जाती है, समस्या खड़ी हो जाती है। तो पंद्रहवें वित्त आयोग ने कई सारे मुद्दे रेखांकित किए हैं, ये सभी कंसर्न के मुद्दे हैं। इसके अलावा बड़े व्यवसायी बनाम छोटे व्यवसायी। अब देखो इस चीज़ को हमने पहले ही समझा हुआ कि अगर आप 20 लाख रुपए से कम का व्यापार करते हैं या पूर्वोत्तर क्षेत्र में 10 लाख रुपए से कम का व्यापार करते हैं तो आपको जीएसटी नहीं देना पड़ेगा। पर इससे समस्या कहाँ जाती है, जो बड़े व्यापारी होते हैं उनको लगता है कि इनको छूट दी जा रही है, हमको छूट नहीं दी जा रही है, तो एक क्या होता है, घृणा की स्थिति उत्पन्न होती है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा क्या है, जीएसटी को कर चोरी रोकने के उपाय के तौर पर पेश किया जा रहा था। अब देखो जीएसटी जब आया तो बोला गया कि एक प्रत्यक्ष पारदर्शी अप्रत्यक्ष पारदर्शी व्यवस्था है, डिजिटल व्यवस्था है, किसी प्रकार की कोई चोरी नहीं होगी। पर अगर आप जीएसटी लागू होने के बाद एक दो साल बाद की खबरों को पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जीएसटी जो वो थी टीम होती है उनके द्वारा क्या किया जा रहा था, अलग अलग व्यावसायिक प्रतिष्ठानों पर छापे मारे जा रहे थे। क्यों? क्योंकि वो लोग जीएसटी की चोरी कर रहे थे, वो लोग बिल नहीं बना रहे थे, ठीक है, विदाउट बिल व्यापार कर रहे थे, ई वे बिल को अच्छे तरीके से लागू नहीं कर रहे थे। इसके अलावा क्या है, करदाताओं के बीच स्वैच्छिक अनुपालन की प्रवृत्ति। अब ये बहुत बड़ी समस्या है कि लोग अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट स्वतः ही क्या है वो टैक्स नहीं देते हैं। एक सरदार स्वर्ण सिंह समिति में इस चीज़ को हमने पहले भी डिस्कस किया हो शायद तक कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति जब बनाई गई उसमें लॉक क्या बोलते हैं इमरजेंसी के टाइम पे, किस चीज़ के लिए कि आप क्या करिए मौलिक कर्तव्यों के संबंध में सुझाव दीजिए। तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने जो मौलिक कर्तव्य सुझाए दस, उनमें से एक ये था कि कर देना या टैक्स पे करना भी क्या होना चाहिए, एक मौलिक कर्तव्य होना चाहिए, जिसको इंदिरा गांधी सरकार ने क्या कर दिया, शामिल नहीं किया। शामिल नहीं किया, क्यों नहीं किया वो एक अलग मैटर है, पर अल्टीमेटली तो पॉइंट यही है ना कि भाई लोग टैक्स पे करना पसंद नहीं करते हैं, स्वतः अनुपालन नहीं करते, उसका स्वैच्छिक अनुपालन नहीं करते हैं। इसके अलावा क्या है, पर्याप्त कर आधार यानी टैक्स बेस में भी उम्मीदों के अनुरूप प्रसार नहीं हुआ है। अब सरकार को यहाँ पे क्या उम्मीद थी, देखो कि जीएसटी लागू होने के बाद जो टैक्स बेस है, मतलब कर देने वालों की जो संख्या है उसमें बहुत ज़्यादा क्या होगी, अप्रत्याशित वृद्धि होगी, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। सेम समस्या कहाँ जाती देखो आपके, जब वो हुआ डिमोनेटाइजेशन किया गया, विमुद्रीकरण किया गया या नोटबंदी 2016 में, तो उसके विमुद्रीकरण जब लागू किया गया तब तो सरकार के उद्देश्य अलग थे कि भाई काला धन समाप्त करना है, आतंकवाद रोकना है, नक्सलवाद रोकना है और पता नहीं क्या क्या रखे हुए थे, ठीक है। पर जब उनको लगा कि कहीं ना कहीं ये वाले उसमें हम क्या हो रहे हैं, विफल हो रहे हैं काला धन रोकने वाले में, क्योंकि पैसा पूरा आ गया, तो सरकार ने अपने उद्देश्यों में परिवर्तन किया। तो एक उद्देश्य जो उन्होंने बनाया उसने क्या बोला कि हमको टैक्स बेस क्या करना है, अपना बढ़ाना है। कौन सा tax base? Direct tax base, मतलब कि प्रत्यक्ष कर देने वालों की संख्या में हमको क्या करनी है, वृद्धि करनी है। तो जब वो लागू किया गया था विमुद्रीकरण, लगभग तब 4.2% टोटल आबादी के लगभग लोग क्या कर रहे थे, पे कर रहे थे। बाद में उसमें क्या हुई, वृद्धि हुई डिमोनेटाइजेशन के बाद, लगभग डेढ़ दो साल बाद का डेटा अगर आप देखेंगे तो लगभग पाँच परसेंट के आसपास पहुंच गए। तब भी अगर हम देखें टोटल तो ये क्या है, वृद्धि एक तरीके से बहुत ही कम है, है ना। हम जितना प्रत्याशित वृद्धि अनुमानित करके रखे हुए थे उतना वृद्धि नहीं हुआ। सेम समस्या आपकी कहाँ गई, जीएसटी में गई है। इसके अलावा जीएसटी के डिजाइन को लेकर आज भी सवाल उठते हैं। अब देखो जीएसटी के डिजाइन को लेकर जो सवाल उठ रहे हैं वो किसके द्वारा उठाए जा रहे हैं, विपक्ष के द्वारा उठाए जा रहे हैं कि उनका कहना है, हमने इस पॉइंट को पहले भी डिस्कस किया कि आपने चार स्लैब क्यों बनाई हुई हैं, सिंपल एक स्लैब बनाइए उस पर पूरा काम कर लीजिए। पर देखो अगर मैं अपना व्यक्तिगत मत दूं इसमें तो एक स्लैब में हमारे देश में कभी भी नहीं बनाई जानी चाहिए, खास करके तब तक जब तक हमारा देश निम्न निम्न निर्धन वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग, उच्च मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग, इन सब में क्या है, डिवाइडेड है। और जो निर्धन वर्ग है उसके भी नीचे बहुत लोग आ जाते हैं जिनके पास सुबह और शाम के भोजन की भी समस्या होती है, ठीक है। तो तब तक जब तक ये ऐसा ना हो पाए तब तक ऐसे ही स्लैब रखे जाने चाहिए एटलीस्ट, है ना। इसके साथ ही क्या है और एक नुकसान तो साथ ही जीएसटी की फाइलिंग भी जटिल प्रक्रिया है। देखो जीएसटी की फाइलिंग आसान है क्योंकि डिजिटल है, पर समस्या क्या आ जाती है कि जो उस डिजिटल व्यवस्था को सही तरीके से मैनेज नहीं किया जाता है, इसलिए जटिल हो जाता है वो, ठीक है। तो ये पूरा क्या था आपका जीएसटी था, जिसमें हमने जीएसटी के लाभ क्या हैं, जीएसटी जीएसटी के नुकसान क्या हैं, जीएसटी के लाभ उपभोक्ता के नज़रिए से क्या है, व्यापारी के नज़रिए से क्या है, सरकार के नज़रिए से क्या है, ठीक है। जीएसटी परिषद क्या होती है, उसकी संरचना क्या होती है, जीएसटी के संबंधित जो उपबंध किए गए हैं एक सौ एकवें संविधान संशोधन में वो क्या है उनको देखा हमने। जीएसटी के प्रकार क्या होते हैं, जीएसटी की विभिन्न स्लैब क्या होती हैं, जीएसटी के गुण या विशेषताएं क्या होती हैं, ठीक है। तो ये पूरा हमने देखा। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।